Jain Tattva Vidya का स्वाध्याय हम सभी कर रहे हैं, मुनि प्रमाण सागर जी द्वारा विरचित। मोक्ष मार्गस्य नेतारं भेत्तारं कर्म भूभृतां ज्ञातारं विश्वतत्त्वानां वंदे तद्गुणलब्धये। नमो अरिहन्ताणं नमो सिद्धाणं नमो आयिर्याणं नमो उवज्झायाणं नमो लोये सव्वसाहुणम। पंच परमेष्ठि भगवान की जय। अगले 45 मिनट के लिए सभी प्रकार के पापों का त्याग करके सभी नौ बार नमोकार मंत्र पढ़ लें। तो हम आ, हमने स्टार्टिंग करी थी Jain Tattva Vidya में प्रथमानुयोग से, राइट, जिसमें हमने शलाका पुरुषों के बारे में जानकारी ली थी। ये शलाका पुरुष इसी मध्यलोक में रहते हैं, राइट, जन्म लेते हैं, यहीं पर उनकी उनकी जो प्राप्तियाँ हैं, उनकी जो अचीवमेंट्स हैं, अकॉर्डिंग टू जो हमने पढ़ा, सभी नारायणों की सेम रहती है, प्रति नारायण सेम, तीर्थंकर सेम, चक्रवर्ती सेम। तो ये सारे शलाका पुरुष यहीं पर होते हैं, ठीक है ना। और अभी इस समय नहीं है, इसलिए हो सकता है हमें विश्वास करने में थोड़ी तकलीफ हो, ठीक है ना। तो प्रथमान योग में हमने ये देखा था कि कैसे इस तरह के जीव भी होते हैं, उनके पास इतने रत्न, इतनी रानियां, इतना सब कुछ वैभव रहता है। फिर हमने तीर्थंकरों के बारे में भी थोड़ी-थोड़ी एक्स्ट्रा जानकारी हासिल की थी कि वो बनते हैं तो क्या होता है उनकी लाइफ में, ठीक है। उसके बाद हमने ये एक्सपेंड किया अपना जानने का नज़रिया कि ठीक है, ये होते हैं मनुष्य गति, मनुष्य गति में होते हैं, बाकी जगह लोक में क्या चल रहा है, लोक है कि नहीं है, क्या होता है ये सब कुछ, राइट। तो फिर हमने उसको एक्सपेंड किया तो पूरा लोक हमें दिखाई दिया, एक मनुष्य के आकार की आकृति खड़ी हुई, जैसे मनुष्य अपने दोनों हाथों को कमर पे रख के खड़ा हो ऐसी, और बहुत विशालकाय वो आकृति है चौदह राजू की, जिसमें कि एक राजू भी मतलब असंख्यात योजनों का होता है, मतलब इन्यूमरेबल योजन, योजन जिसमें कि मतलब आठ हजार मील का एक योजन कह लीजिए, तो इन्यूमरेबल काउंटेबल योजन उसमें होते हैं, ठीक है। बहुत बहुत लंबा समय कि एक देव अपनी खूब तेज गति से चलता आ रहा है, तो एक एक सेकंड मतलब बहुत तेज गति है उसकी, तो छह महीने में वो जितना चल पाए वो एक राजू, इतना बड़ा राजू के गणना में थोड़ा सा एग्जाम्पल के तरीके से बताया। तो उस राजू में जब हमने जाना तो ऊपर का एरिया एक अलग हो गया, नीचे का अलग हो गया, ठीक है। तो अब हम जानकारी ले रहे हैं नीचे के जो लोक है उसमें क्या रहता है। तो उसमें हमने जाना था कि नीचे का जो लोक है उसके सबसे टॉप पे तो मध्य लोक बना हुआ है, ठीक है। लेकिन उसके नीचे नीचे क्या है, सात पृथ्वियां हैं, नरक भूमियां जिन्हें कहते हैं, ठीक है। नरक भूमियां क्या हैं, जहां नारकी रहते हैं। नारकी जैसे हम मनुष्य हैं तो हम मध्य लोक में हैं, ठीक है। लेकिन अगर कोई बहुत आरंभ करे, बहुत परिग्रह करे, तो वो क्या कर, उसकी लाइफ के साथ क्या होता है, वो मर के नरक में जाता है, पहली दूसरी तीसरी, डिपेंडिंग ऑन किस तरह का पाप, किस तरह के परिणाम उसने किए, ठीक है। तो उन भूमियों की थोड़ी सी जानकारी उनके कि वो कहाँ रहते हैं, बिलों में रहते हैं, अच्छा बिल कैसे बने रहते हैं, तो बिलों की शेप या कह लीजिए उनकी क्वांटिटी, नंबर कितने हैं, वो सब हमने पिछली क्लास, कल की क्लास में देखा था। तो उसके बाद आप ये देखिए कि नरक में जो जाता है, उ कहते हैं बहुत दुख है, बहुत दुख है, तो कितनी प्रकार के दुख हैं, कैसे कैसे दुख उन्हें भोगने पड़ते हैं, उस बारे में थोड़ा सा देखते हैं। क्योंकि हमारी सीखने वाली चीज जो हमारी लाइफ को इफेक्ट करती है वो ये कि कोई भी दुख नहीं चाहता, कोई भी अपनी लाइफ में दुख नहीं चाहता, हर एक कोई ये चाहता है कि उसकी लाइफ में सुख ही सुख हो, ठीक है ना। और ये अंदर सी आवाज है, ये कोई मतलब किसी का बुद्धि से क्रिएटेड नहीं होता है, आत्मा का ये गुण है सुख चाहना, क्योंकि वो उसका स्वभाव है, ठीक है। तो कोई नहीं चाहता। तो जब हमें नरक के दुखों के बारे में पता होगा तो हम उससे बचने की कोशिश कर पाएंगे, है ना। अदरवाइज हमें लगेगा नरक है तो ठीक है, जैसे आत्मा है, शरीर थोड़े ना उस टाइम हम थोड़ा ना रहेंगे, चले गए तो चले गए, जाते होंगे कोई लोग नरक में, हमें क्या फर्क पड़ रहा है, राइट। हम एज अ स्टोरी ना सुने, हम उसको experience में लें, क्योंकि हम भी उन नरकों की यात्रा कर चुके हैं। ऐसा कोई भी लोक का प्रदेश नहीं है। प्रदेश मतलब एक छोटा सा क्षेत्र, सुई के बराबर क्षेत्र जो होता है, ऐसा कोई भी क्षेत्र इस पूरे लोक में, चाहे वो ऊपर का लोक कह लीजिए, वह चाहे वो नीचे का कह लीजिए, कुछ अपवाद छोड़ देंगे, जैसे कि सर्वार्थ सिद्धि विमान के देव है ना, कि वो तो एक भवतारी होते हैं, अगर हम वो बन चुके हैं तो फिर हमें तो अभी तक चले जाना चाहिए था, इसका मतलब हम वो नहीं बने अभी, ठीक है। तो कुछ अपवाद को छोड़कर लोक के हर भाग में हम जन्म ले चुके हैं, हर पर्याय को हम भुगत चुके हैं, तो हम नारकी भी बन चुके हैं। इवन सातवें नरक तक भी जा चुके हैं, तो हम ये तो देखें कि हम जब गए थे तो हमने क्या फील किया था वहां पर, ठीक है। तो अपने ऊपर घटित करके देखिएगा और अंदर में एकदम ऐसा संसार के प्रति संवेद भाव आना चाहिए कि नहीं नहीं, संसार में कहीं सार नहीं है, ठीक है ना। तो इस वजह से हम ये जान रहे हैं, ये विषय जो पढ़ रहे हैं, ये इस विषय से, इस उम्मीद से पढ़ रहे हैं कि हम संसार या लोक क्या है उसको, उसकी वास्तविकता को जान सकें, ठीक है। तो हमने देखा था, हमने स्टार्ट कर दिया था ये टॉपिक कि नारकी जीवों को अपने पूर्व उपार्जित पाप कर्म के उदय से चार प्रकार का तीव्र दुख भोगना पड़ता है। तो जब पाप कर्म करते हैं, राइट, कर्म करते समय हमें ये रियलाइज नहीं होता कि हम पाप कर रहे हैं, क्योंकि पाप करने वाला व्यक्ति क्या होता है, जो कर्म करता है उसको उसमें मजा आ रहा होता है, वो करता चला जाता है बस, ठीक है ना। अगर उसे ये पता हो कि ये पाप है और इसका फल मुझे भोगना पड़ेगा तो वो करेगा ही नहीं। लेकिन वो इतना उसमें इन्वॉल्व हो जाता है कि वो बल्कि उसमें आनंद मानने लगता है, खुश होने लगता है। बहु आरंभ और बहु परिग्रह पॉसिबल तभी होते हैं जब उसमें आनंद मानने लगे कहीं ना कहीं, राइट। तो वो पिछले जो उसने आनंद माने, आज उसको उसका फल क्या मिल रहा है वो देखते हैं, ठीक है। तो गलत काम करना, किसी भी अपने अलावा किसी दूसरे को तकलीफ देना, ठीक है। अगर हम अपने को तकलीफ देते हैं तो पाप नहीं बंधता, ठीक है। अपने को अगर हम तकलीफ देते हैं, तपस्या आदि करते हैं, शरीर को तपाते हैं, राइट, तो उससे क्या होता है, पुण्य का आश्रय होता है। लेकिन जब हम दूसरे को तकलीफ देते हैं तो पाप का आश्रय होता है। सिंपल सा गणित है, ठीक है ना। तो हम जब भी कोई कार्य करें, देख लें कि हमारे किसी भी काम से दूसरे को तकलीफ तो नहीं हो रही है, ठीक है ना। तो अगर हो रही है तो इसका मतलब हम अपने लिए पाप कर्म का आश्रव, आश्रव मतलब अपनी आत्मा में कर्मों को इंक्लूड करना, जोड़ना, बॉन्डिंग करना, ठीक है, दैट इज कॉल्ड आश्रव। तो वैसा हम कुछ कर रहे हैं। तो वो चार प्रकार के दुख वहां पर नारकी को भोगने पड़ते हैं, या ये कह लीजिए हम सभी ने वो दुख देखे हैं। क्या है? क्षेत्र जनित। क्षेत्र जनित मतलब जो अभी भूमियों की एक्सप्लेनेशन दी थी, सात प्रकार की भूमियां रहती हैं, डार्क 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 कलर होता जाता है, अंधेरा हो जाता है, तो वो भूमियों में क्या व्यवस्था रहती है, राइट। तो उन भूमियों से रिलेटेड क्षेत्र जनित दुख। फिर शारीरिक दुख, जो उनका खुद की बॉडी होती है उसमें अपने आप में बहुत दुख होते हैं। अगर वो लेट से वैसे क्षेत्र उनके ना भी हों, राइट, लेकिन उनकी खुद की बॉडी में इतनी तकलीफ होती है, इतनी बीमारियां होती हैं कि शारीरिक दुख उनके पास रहते हैं। फिर मानसिक दुख, कि उनके पास ना सिर्फ शारीरिक दुख रहता है, शारीरिक दुख क्या मानते हैं आप? बीमारी आदि का होना, है ना, वो शारीरिक दुख, या कहीं से छिल गया, कहीं पर खून निकल आया, कहीं से कट गया, ये हमारे शारीरिक दुख है। मानसिक दुख क्या है? जो दिखाई तो नहीं देते, लेकिन हम ईर्ष्या के वश, स्ट्रेस, डिप्रेशन, ये सब जो वर्ड यूज करते हैं, ये सब क्या है? ये मानसिक दुख हैं। ईर्ष्या जिसमें हम दूसरे की बढ़ती को देखकर अंदर ही अंदर कुड़ते रहते हैं, दूसरे के गुणों से जलन महसूस करते हैं, ये सब क्या है? मानसिक दुख। अगेन, अगर हम अपने अंदर ऐसा कोई भी मानसिक दुख फील करते हैं, ठीक है, तो हम क्या कर रहे हैं? अपने लिए ही पाप का आश्रय कर रहे हैं। और अगर हम दूसरे के गुणों को देखकर खुश हो रहे हैं और या दूसरे की बढ़ती को देखकर अच्छा मान रहे हैं, उसकी अप्रिसिएशन कर रहे हैं, उसको आ, उसको थैंक्स कर रहे हैं, राइट, कि वो हमारे साथ है, बढ़ रहा है आगे, बहुत अच्छी बात है, तो हम अपने लिए अच्छा आश्रव कर रहे हैं, अच्छे पुण्य का आश्रव करते हैं, ठीक है। तो उनको मानसिक क्यों मिल रहा है? क्योंकि उन्होंने कभी किसी को ऐसा दुख पहुंचाया होगा, आज वो खुद उस मानसिक दुख से गुजर रहे हैं। और क्या होता है उनके साथ? असुरकृत दुख। असुरकृत दुख हम देखेंगे आगे कि जो असुर कुमार जाति के, कुछ विशेष जाति के असुर कुमार जाति के जो देव होते हैं, जो कि ऊपर की पहली पृथ्वी में हमने देखा था ना, दो भाग रहते, खर भाग और आ, पंख भाग, ठीक है। उन दो भागों में इन देवों के स्थान रहते हैं, भवन रहते हैं। तो वो वहां से और नरकों में जा जाकर और नरक नारकियों को पुराना याद दिलाकर उनको भिड़ाते हैं, ठीक है। जैसे हम लोग यहाँ पर आपने सुना होगा ना, जानवरों की लड़ाई देखते हैं, भिड़ाना, राइट, दो मुर्गों को लड़ा दिया, दो बैलों को लड़ा दिया, दो बकरों को लड़ा दिया। तो वो क्या है basically? We are behaving like असुर जाति के देव जो दूसरों को भिड़ाने में खुश हों, ठीक है। तो लेट्स सी क्षेत्र जनित दुख क्या है। तो हमने कल देखा था कि नारकी जीव नरक क्षेत्र संबंधी अकथ दुख का अनुभव करते हैं। अकथ मतलब न बताने लायक, इतना दुख है वहां। वहां की भूमि का स्पर्श करते ही उन्हें इतनी तीव्र वेदना होती है मानो एक साथ हजारों बिच्छुओं ने डस लिया हो, है ना। तो ये शायद आगे आएगा कि हर पृथ्वी, जितनी सात पृथ्वियां हैं नीचे, तो एवरी पृथ्वी की अपनी हाइट होती है लोगों की, वहां पर नारकियों की सबकी अलग-अलग पटलों पे कह लीजिए, अलग-अलग पृथ्वियों में अलग-अलग हाइट होती है। तो जिस तरह की हाइट होती है उसी हिसाब से वो जैसे ही बॉर्न होते हैं, राइट, अपना शरीर धारण करते हैं और वो एक उछाल मारते हैं, ठीक है, उनका शरीर उछाल मारता है और नीचे आके जमीन पर जो भाले, बिरछे, शस्त्र अस्त्र पड़े हुए होते हैं उनके ऊपर आके गिर पड़ता है। तो नारकियों की ये विशेषता है कि उनका शरीर भले ही वैक्रियक हो, ठीक है, लेकिन उनको हम जैसे की तरह ही अंदर से खून निकलना, पीप, रात, इस तरह की वो सब कुछ उनके शरीर में रहता है। तभी बोलते हैं ना शारीरिक दुख, नहीं तो दुख कैसे होगा? वैक्रियिक शरीर होगा तो दुख ही नहीं होगा। लेकिन उनका शरीर जो है हार्ड मास की तरह ही वर्क करता है, भले ही वैक्रियिक होता है, ठीक है। तो जैसे ही वो गिरता है और उन हार्ड मास के उन पे, तो उनका शरीर छिन्न भिन्न बिल्कुल, और जैसे गड़ जाते हैं शरीर में। सोचिए आप एक सुई भी चुभती है तो अपने को कितना दुख होता है, राइट। तो उनके तो पूरा का पूरा भाला छुप जाएगा, अंदर घुस जाएंगे। तो इस तरह से क्या लगता है उनको एक साथ हजारों बिच्छुओं ने डस लिया हो। एक बिच्छू का भी डसा हुआ हम महसूस में अभी नहीं ला पाते, राइट, क्योंकि हम ऐसी जगहों पे रहते हैं जहाँ जानवर या इंसेक्ट्स ऐसे नहीं रहते। किसी को अगर किसी छोटे से चींटी मच्छर ने काटा हो और सूज जाता है वहां से, है ना, तो पता चलता है कि कितना दर्द हो रहा है, जो बी स्टिंग होती है कितना दुख होता है। और वो बिच्छू अगर काट ले तो भयंकर दुख होता है। तो ऐसे हजारों बिच्छुओं ने जैसे डस लिया हो। वहां की मिट्टी और नारकी जीवों का शरीर अत्यंत दुर्गंधित होता है। तो वहां की, वहां पर ऐसे अपने जैसी मिट्टी नहीं रहती, बिल्कुल जैसे यहाँ की मिट्टी में तो पानी डालो तो कितनी अच्छी खुशबू आ जाती है, राइट। वहां की मिट्टी दुर्गंध वाली, अत्यंत दुर्गंध वाली होती है। ऐसा कहा गया है कि सातवें नरक की मिट्टी इतनी दुर्गंधित होती है कि उसकी गंध मात्र से चार कोस तक के मनुष्य मर सकते हैं। इसके अतिरिक्त नरकों में तीव्र शीत और उष्ण वेदना भी होती है। मतलब कि खाली गंध ही बुरी नहीं है, खाने की चीज बुरी नहीं है, और क्या है जो एक स्पर्श है, राइट। क्या देख रहे हैं हम यहाँ पर? इंद्रिय के विषय कैसे हैं वहां पर? दुर्गंध नाक का विषय हो गया है ना, गंध जो है वहां की। फिर खाने में क्या होता है वहां पे? खाना नहीं मिलता है वहां, भोजन अन्न, अन्न का एक दाना भी नहीं होता है। क्या खाना पड़ता है उन्हें? वो ही दुर्गंधित मिट्टी को खाना पड़ता है। तो ये रसना इंद्रिय का विषय क्या हो गया? दुर्गंधित मिट्टी, राइट। और स्पर्श क्या होगा? स्पर्श में हमने देखा था बिच्छुओं ने डस लिया, ये भी स्पर्श का विषय है, राइट। वो भूमि का स्पर्श जो कि उनको बिल्कुल तीव्र वेदना देने वाला, कहीं पर भी छुएंगे, पेड़ भी हैं वहां पर तो ऐसे हैं जैसे तलवारें लटक रही हों, ठीक है। इस तरह से पेड़ की शेप तो है लेकिन उसमें लटकने वाले जो पत्ते हैं वो बिल्कुल भाले की तरह लटके हुए हैं। तो अगर वो छाया चाहे भी तो ऊपर से वो पत्ते की तरह से भाले गिरते हैं उनके ऊपर, ठीक है। तो इस तरह से वही उनको कहीं पर भी कोई अच्छा स्पर्श नहीं है। और भी क्या है, नरकों में तीव्र शीत और उष्ण वेदना भी होती है, क्योंकि वहां कोई सन तो है नहीं, या तो ऊपर के जो नरक रहते हैं उनमें तीव्र उष्णता रहती है और जो नीचे के रहते हैं उनमें तीव्र, और तीव्र भी कितनी, वो बता रहे हैं कि ऊपर के नरकों में इतनी गर्मी होती है कि यदि सुमेरु पर्वत के बराबर लोहे का कोई शीतल पिंड भी वहां चला जाए तो वह क्षण मात्र में मोम की तरह पिघल जाएगा। और सुमेरु पर्वत आप सबको मालूम है कितना हमने देखा था, एक लाख चालीस योजन ऊंचा है ना, इतना बड़ा सुमेरु पर्वत, और उसके बराबर अगर कोई लोहे का पिंड मतलब टुकड़ा वहां डाल दिया जाए तो वह भी क्षण मात्र में मोम की तरह पिघल जाएगा। इतनी तेज भयंकर गर्मी में वो नारकी वहां रहते हैं। और नीचे के नरकों में तीव्र शीत वेदना होती है, इतनी ठंड वहां यदि सुमेरु पर्वत के बराबर किसी लोह पिंड का घोल डाल दिया जाए तो वह भी क्षण मात्र में जम जाएगा। पहली पृथ्वी से लेकर पांचवी पृथ्वी के दो तिहाई भाग, तो पहली फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ तक तो उष्ण ही उष्ण है, फिर पांचवी में दो तिहाई भाग में उष्ण और वन थर्ड में शीत, ठीक है, तो पांचवी हो गई और छठी सातवीं में शीत। फिर बिलों की अपेक्षा, बिल मतलब बताया था कि उनके रहने के स्थान, तो रहने के स्थानों में क्या होता है, जो पहली पृथ्वी है उसमें ज्यादा बिल होते हैं कंपेयर टू सातवीं, सातवीं पृथ्वी में बहुत कम बिल होते हैं, ठीक है, क्योंकि वहां पर मतलब ये समझ लीजिए जैसे जेल देखी होंगी ना आपने, जेलों में, नॉर्मल जेलों में ज्यादा कैदी रहते हैं कंपेयर टू डंजन्स, राइट, जो बिल्कुल ही आ, काला पानी टाइप की कहते थे ना, कि जो बहुत बड़ा पाप करे, बहुत बड़ा क्रिमिनल हो, उनको एक स्पेशल काइंड ऑफ सेल में रखा जाता है। तो इस तरह से उनकी संख्या कंपेयर टू नॉर्मल कैदियों के कम होती है, राइट। तो इस तरह से ऊपर में ज्यादा नारकी होते हैं और नीचे होते होते बिल्कुल कम हो जाते हैं, ठीक है। तो बिलों की अपेक्षा कुल ये कितने हुए, आठ करोड़ नहीं, बयासी लाख पच्चीस हजार बिलों में उष्ण वेदना और शेष सत्रह हजार, एक लाख पिचहत्तर हजार बिलों में शीत वेदना होती है, क्योंकि नीचे नीचे बिल कम होते जाते हैं। नारकियों को शीत और उष्ण वेदना तो है ही, पर क्षेत्र के प्रभाव से उन्हें भूख और प्यास की भी अति तीव्र वेदना होती है। सारे लोक का अनाज खा लेने के बाद भी नारकियों की भूख नहीं मिट सकती। इसी तरह समुद्र के बराबर पानी पी लेने पर भी उनकी प्यास नहीं बुझ सकती। इतनी उन्हें प्यास और भूख लगती है, मिल जाता है क्या? नहीं। इसके बावजूद उन्हें अनाज का एक भी कण और जल की एक भी बूंद उपलब्ध नहीं होती।
कैसा पानी पीना पड़ता है उन्हें? वहाँ जो नदियाँ होती है, वैतरणी नदी बोलते हैं, वो खून से, रात, पीप उनसे भरी हुई होती हैं, छार है ना, पिएँगे भी तो अंदर तक सब कुछ जल जाता है उनके, ठीक है ना। तो ये क्या देखा हमने, क्षेत्र जनित दुख हर नारकी को सहन करने पड़ते हैं। शारीरिक दुख, नरकों में नारकी जीवों को पूर्व उपार्जित पाप के परिणाम स्वरूप तीव्र शारीरिक दुख भोगने पड़ते हैं। जैसे ही नारकी जीव नरक में उत्पन्न होते हैं, अपनी पर्याप्तियों को पूर्ण करते ही वे काफी ऊंचाई पर उछलकर करोत, तलवार, बर्छी आदि 36 प्रकार के तीक्ष्णतम आयुधों पर गिरते हैं। उनका शरीर क्षत विक्षत हो जाता है। तो क्या है, क्या कह रहे हैं यहाँ पर कि जैसे ही नारकी जीव नरक में उत्पन्न होते हैं, तो उत्पन्न होने का क्या मतलब है, जैसे आपको बताया था देव का शरीर बनता है तो वो शैया पर है ना, ऐसा जैसे गर्भ में भी शरीर बन ही रहा होता है, राइट। ऐसा तो नहीं है कि पहले दिन से ही बेबी इतना बड़ा सारा होता है, नहीं, राइट, धीरे धीरे बड़ा होता है, तो उसको 9 मंथ्स लग जाते हैं। हर तिर्यंच में भी अपनी अपनी ड्यूरेशन रहती है। ऐसे ही देव और नारकी में क्या रहता है, अंतर्मुहूर्त का समय रहता है बॉडी के कंप्लीट होने में, तो वो कंप्लीशन को पर्याप्ति कहते हैं। अपनी पर्याप्तियों को पूर्ण करते ही उनका क्या होगा, शरीर काफी ऊंचाई पर उछलकर, काफी ऊंचाई मतलब कि अपने अपने शरीर के हिसाब से वो उछलते हैं। तो सातवें नरक में 500 धनुष की ऊंचाई वाले नारकी होते हैं, तो उनका शरीर जो है 500 योजन ऊपर उछलता है, ठीक है ना। तो आप सोचिए 500 योजन ऊपर उछलना कितनी बड़ी बात है। इसी तरह से बाकी के नरकों में भी लगाना, हाइट के हिसाब से वो उछलते हैं। तो जितनी ऊपर उछलेंगे उतनी ही तेजी से प्रेशर के साथ नीचे आके इन आयुधों मतलब हथियारों के ऊपर गिरते हैं, ठीक है। उनका शरीर क्षत विक्षत हो जाता है। तो शरीर क्या है बेसिकली, है तो व्यक्रियक। तो क्या हो जाता है, जैसे पारा होता है, पारा मरकरी, राइट, उसको कितना भी काटो पीटो, ठीक है, छोटे छोटे टुकड़े भी कर दो, लेकिन वो फिर से टुकड़े मिलने पर जुड़ जाता है, उसका फिर से सेम शरीर हो जाता है। ऐसे ही नारकी शत विक्षत कर दो शरीर उसका, कितने ही हाथ अलग कर दो, पेट अलग कर दो, छोटे छोटे टुकड़े कर दो उसके, फिर से वापस से वो जुड़ के शरीर पूरा बन जाता है। तो लेकिन जितना टूटता है थोड़ी देर तो उसको उतनी तकलीफ होती है, जैसे कि सच में शरीर कटता है तो वैसी वाली तकलीफ है ना। कोई किसी की बॉडी को अगर काट दे, हाथ उंगलियां काट दे तो कितना दुख होता होगा, आप एज्यूम कर सकते हैं।
वे उठकर खड़े भी नहीं होने पाते कि वहाँ पहले से उपस्थित नारकी उन पर अपना क्रूर प्रहार प्रारंभ कर देते हैं। हाँ रीटा जी, आपने हाथ रेज किया।
हाँ, एक क्वेश्चन था चारू जी कि नारकी के सभी जीव अ, संज्ञी पंचेंद्रिय होते हैं।
हाँ, संगी पंचेंद्रिय मतलब हाँ, संगी पंचेंद्रिय ही होते हैं। देखिए आप ऐसे समझिएगा कि नरक में सम्यक दर्शन पॉसिबल है, राइट? और सम्यक दर्शन संगी पंचेंद्रिय को ही हो सकता है, है ना? तो इस अपेक्षा से हम आ, कह सकते हैं यस, संगी पंचेंद्रिय ही होते हैं। तो उनको दिमाग तो होता ही है, उनको फीलिंग भी होती है, दुख भी होता है, वो वहाँ जाके सम्यक दर्शन को प्राप्त भी कर सकते हैं, प्राप्त करते हैं। तो इसका मतलब उनमें ऐसे धर्म श्रवण भी करते हैं, राइट? समझते भी हैं कि मैं कौन हूँ, कहाँ से आया हूँ, तो सब कुछ होता है उनके साथ, है ना?
तो उनको धर्म श्रवण कौन कराता है वहाँ पे?
धर्म श्रवण उनको बाकी के जो उनके कभी उन्होंने किसी पुण्य की वजह से, जैसे रावण का जीव है, लक्ष्मण का जीव है, उन्होंने कभी तो पुण्य किया था, तो उनके जो अच्छे देव, मित्र देव हैं, वो वहाँ आकर उनको धर्म श्रवण करवाते हैं, ठीक है ना? वो अभी आगे आएगा शायद, लेट्स सी, सम्यक दर्शन के बारे में जो टॉपिक आएगा ना तो उसमें देख लेंगे हम।
अच्छा। Okay, thank you.
हम्म, ठीक है। हम्म। तो क्या है कि जैसे ही वो गिरे, अभी उठने भी नहीं पाए और दूसरे नारकी उन पे प्रहार कर देते हैं। तो आप सोचिए कि जैसे हम लोग यहाँ रहते हैं, हम अपने अपने कामों में इन्वॉल्व रहते हैं, हमें अपने खाने पीने से मतलब है, अपना सब कुछ, लेकिन नरक में क्या रहता है, सब बस एक दूसरे को मारने कूटने पे लगे रहते हैं। कंप्लीटली उनका यही काम है कि एक भी नारकी को चैन से ना बैठने दिया जाए। अगर कोई भाग रहा है तो उसके पीछे भागेंगे कि तू क्यों भाग रहा है, हम तेरे को नहीं छोड़ेंगे, राइट? एक कोई बैठा है शांति से कि भाई अब मैं शांत थक गया कुछ है, तो वो उसको बैठने नहीं देंगे। तो कंटिन्यूअसली वहाँ पे सिर्फ एक दूसरे को दुख ही देना रहता है, ठीक है? वे नारकी आपस में कुत्ते के समान लड़ते हैं, ठीक है ना? तो जैसे कुत्ते कॉन्स्टेंटली एक कुत्ते के पीछे दस पड़े रहते हैं कि तू मेरे एरिया में कैसे आ गया, या टाइप से भौंकते रहते हैं, काटते रहते हैं एक दूसरे को, राइट? तो उसके समान लड़ते हैं। और क्या करते हैं, पूर्व बैर का स्मरण हो जाने से उनकी बैर की गांठ दृढ़तर हो जाती है। जैसे पूर्व जन्म का बैर तो एक अलग बात है, इवन किसी ने किसी के लिए कुछ अच्छा भी किया हो ना, उसको वो इतने नेगेटिविटी से भरे होते हैं कि अच्छे करे हुए को भी वो नेगेटिव फीलिंग के साथ फील करते हैं। जैसे मदर ने अगर उन्हें कोई कड़वी दवाई पिला दी तो उन्हें क्या याद आएगा कि ये जैसे उसको पूर्व जन्म का कोई वहां पर मिल गया, राइट, कि इसने मुझे कड़वा दवाई पिलाई थी, ये नहीं सोच रहा है कि वो मेरे अच्छे के लिए पिलाई थी। इतनी, इतना विवेक, इतना ज्ञान नहीं रह पाता, नेगेटिव ही आता है कि मेरे को नहीं चाहते हुए भी इसने मेरा मुंह खोल के मुझे वो कड़वी दवाई पिलाई थी, ठीक है, तो मैं इससे बदला लूं। और वो उसके मुंह में गरम-गरम उबलता हुआ क-, जो लावा टाइप का, और वो उसके मुंह में डाल देगा कि तूने मेरे मुंह में डाला था, मैं भी तेरे मुंह में डालूं। इस तरह का पूर्व बैर का स्मरण, मतलब किसी ने किसी की लाइफ में अच्छा भी किया होगा तो उसको सिर्फ नेगेटिव ही याद रहेगा वहां पर, है ना। आज के टाइम में भी हम कितना अच्छा सोच पाते हैं किसी के लिए, राइट। हमें जो पुरानी बातें हैं मेमोरी में, वो अच्छे की बजाय बुरी ज्यादा याद रहती हैं। वो किस लिए? क्योंकि काल का प्रभाव ऐसा है, ठीक है ना। ऐसे ही नरक में क्या है, वहां का क्षेत्र का प्रभाव ऐसा है। यहाँ भी आज हम हैं पंचम काल में, तो ये भी तो द्रव्य क्षेत्र काल भाव का प्रभाव पड़ रहा है हमारे ऊपर कि हमें बुरी बातें ज्यादा याद रहती हैं कि इसने मेरे साथ ऐसा किया था, और काल के प्रभाव से नरक में भी बैर की बातें ज्यादा याद रहती हैं। अच्छा भी किया हो तो उसको नेगेटिव में लेके और बदला लेने के लिए दौड़ते हैं। वे विक्रिया द्वारा अपने शरीर की विभत्स और विकराल आकृति बनाकर एक दूसरे को पकड़कर कभी करौंद से चीर डालते हैं, कभी उन्हें अग्नि में झोंक देते हैं, कभी उबलते तेल के कड़ाहे में डाल देते हैं, कभी कोल्हू में पेल देते हैं, कभी गरम कर लाल किए लोहे के स्तंभों से चिपटा देते हैं, कभी संडासियों से उनका मुख फाड़कर उन्हें अग्नि द्वारा पिघलाया हुआ तांबा पिला देते हैं, कभी उन्हें तलवार की तरह तीक्ष्ण पत्तों वाले वृक्षों पर चढ़ाकर घसीटते हैं। इस प्रकार नारकी जीव अपने ही शरीर की विकराल आकृति अथवा उसे अस्त्र शस्त्र रूप बनाकर मार काट करते हुए तीव्र शारीरिक दुख भोगते हैं। मतलब कि नारकी क्या करते हैं, जैसे देव होते हैं वो तो अपना शरीर जो मेन शरीर होता है उसे वहीं छोड़कर दूसरी जगह चले जाते हैं, राइट। दूसरे अपने विक्रियक शरीर को कहीं और भेज सकते हैं, लेकिन नरक नारकी क्या करते हैं, उनका शरीर कहीं और नहीं जाता, वो अपने शरीर को ही कुछ कुछ बना लेते हैं। कोई जानवर बना लेगा दाढ़ वाला, सिंह विकराल भयंकर विकराल आकृति बना लेगा राक्षस के जैसी, या जो मतलब जितनी भी विकराल आप सोच सकते हैं, या कोई अस्त्र शस्त्र रूप ले लेगा, तलवार बन जाएगा, तलवार बन के दूसरे को मारने काटने दौड़ेगा। ऐसा नहीं है कि उनके हाथ में तलवारें आ जाती हैं, वो खुद उस रूप बन जाते हैं। एक नारकी तलवार बन जाएगा, दूसरा उसे उठाकर तीसरे को मारेगा, ऐसा भी कर सकते हैं, वो ग्रुप में भी होता है, राइट।
तो अस्त्र शस्त्र रूप बनकर शारीरिक दुख देते हैं एक दूसरे को। वैक्रियक शरीर होने के कारण वे मर कट कर भी मरते नहीं हैं, क्योंकि जिस प्रकार पारा बिखर कर पुनः मिल जाता है, उसी प्रकार उनका शरीर खंड खंड होने पर भी पुनः अखंड हो जाता है, मतलब वापिस से जुड़ जाता है। वे आत्महत्या के द्वारा भी अपने दुखों से पिंड नहीं छुड़ा सकते, उन्हें अपनी आयु पर्यंत तीव्र दुख भोगना पड़ता है। और आयु कितनी रहती है सागरों में? सागर हमने देखा था असंख्यात, आ, कितना असंख्यात पल्ले जिसमें हो, राइट। और पल्ले कितना, करोड़ टाइम्स करोड़ टाइम्स टेन, राइट, वो एक पल। तो ऐसा हमने आ, इतना सोच सकते कि सागरोत्तम सागर कितने आयु का होता होगा, कितना लंबा समय तक, और मरना चाहे तो मर नहीं सकता, छूटना चाहे तो छूट नहीं सकता, दुख लास्ट मिनट तक भोगना पड़ेगा। मानसिक दुख, शारीरिक दुख देख लिया, क्षेत्र जनित दुख देख लिया, अब मानसिक दुख। नरक संबंधित अनेक प्रकार के दुख जन्य भयानक वेदना से व्याकुल नारकियों को मानसिक तीव्र मानसिक ताप होता है। वे अपने दुखों से त्राण पाने की चिंता में प्रति क्षण झुलसते रहते हैं, क्योंकि आ, उनको भी अवधि ज्ञान हो जाता है, अपना जान लेते हैं, राइट, कि भाई मैं कहाँ से आया हूँ, क्यों हूँ यहाँ पर। तो और अ, अ, उसके उसके कारण उनके कंट्रोल में नहीं रहता वो, और दूसरे को लड़ाने भिड़ाने में लगे रहते हैं। तो उन्हें जो दुख होता है वो उनसे छूटना तो चाहते हैं, वहां पर भी वो दुख को अच्छा नहीं मानते, राइट। नारक नरक एक ऐसी जगह है जहां से वो बच के निकलना चाहते हैं, मरना चाहते हैं। एक छोटे से छोटा इंसेक्ट भी है तो वो अपनी जान बचाने के लिए बचता फिरता है कि नहीं मुझे नहीं मरना है ना। लेकिन नारकी क्या चाहता है कि मुझे मरना है, मुझे यहाँ से छूटना है, लेकिन वो छूट नहीं पाता है। एक नरक ही आयु ऐसी है जिसे पाप प्रकृति बोला है, ठीक है ना। इवन तिर्यंच भी पुण्य प्रकृति में मानी जाती है। तो कुछ नहीं कर सकते वो, वहां पर सिर्फ झुलसते रहते हैं। फिर है असुरकृत दुख। असुरकृत दुख जैसा कि अभी हमने देखा, असुर कुमार जाति में कुछ विशेष आ, कुछ डिफरेंट टाइप की जातियां होती हैं जो अलग-अलग तरह के दुख पहुंचाने का काम करते हैं, राइट। तो ये क्या है, अम्बराविस या अम्बरीश जाति के असुरों द्वारा उत्पन्न किया जाता है। अम्बरीश जाति के असुर देव अत्यंत निर्दयी स्वभाव वाले होते हैं। कहने को देव हैं, भवनों में रहते हैं, सुंदर हैं, सब कुछ है, लेकिन उनका व्यवहार ऐसा रहता है कि दूसरा लड़ता रहे तो उन्हें मजा आता है। वो उस चीज की तालियां बजाते हैं, इस चीज को देख देख के आनंद। तो आपको लगेगा देव हैं तो ऐसा कैसे कर सकते हैं। तो ऐसे ही मनुष्य में जो मनुष्य दूसरे को तड़पता हुआ देखकर खुश होते हैं, राइट। वही जो अभी एग्जाम्पल दिया कि दो मुर्गों की लड़ाई हो रही है, मुर्गे खूनम खून हो रहे हैं, फिर भी देखने वाले क्या हैं, तालियाँ बजाते हैं, राइट। जो मुर्गा पहले मर जाएगा दूसरे वाले खुश होते हैं कि देखो तुम्हारा मुर्गा मर गया, लेकिन मुर्गा कितनी तकलीफ में गया वो उस चीज पे ध्यान नहीं देते, राइट। तो निर्दय स्वभाव वाले होते हैं। अनेक सुख साधनों के रहने के बाद भी इन्हें नारकियों को परस्पर में लड़ाने में ही आनंद आता है। जब वे नारकी इनके इशारे पर अपना बैर विचार कर आपस में मार काट करते हैं तो ये असुर बड़े आनंदित होते हैं। तो ये क्या है, ये जाकर वहां पर उनको भड़काते हैं। जैसे आपने भी अपने मनुष्य में भी ऐसे रह-, लोग रहते हैं ना कि कान भरना, ठीक है ना, अच्छा खासा कोई अपनी लाइफ में जी रहा है उसके जाके कान भर दिए, या नेगेटिव बातें बोलते रहना किसी तीसरे पर्सन के लिए, भड़काने वाले काम यहाँ भी होते हैं, ठीक है ना। तो वो क्या है बेसिकली, वो रौद्र ध्यान है। किसी को जाके भड़काना किसी तीसरे पर्सन के लिए, दैट इज रौद्र ध्यान, ठीक है ना, कि ये दूसरे के प्रति बैर को धारण करे, क्यों उससे मिलके रहता है, अच्छा नहीं लग रहा है इस बात से नाखुश है कि वो उसके साथ मिलके क्यों रह रहा है, तो हम उसे भड़काना शुरू कर दें। तो ये एक तरह से असुर प्रवृत्ति कहलाती है, बहुत अच्छी नेचर नहीं है। बजाय इसके अपने कामों में लगे रहो, है ना, अपने गुणों में, अपने अवगुणों को दूर करने में लगे रहो, वो ज्यादा अच्छा है, ठीक है ना। नहीं तो हम में और नारकियों में क्या डिफरेंस रह जाएगा इन असुर जाति के देवों में, राइट, कि सब कुछ मिल गया फिर भी दूसरे को भिड़ाने में मजा आ रहा है। इस प्रकार मार काट और उनसे उत्पन्न हुए दुख को सहन करने में ही नारकियों का जीवन बीत जाता है। असुरकृत दुख तीसरे नरक तक के नारकियों को ही होता है, क्योंकि उससे नीचे के नरकों में देवों का गमन नहीं होता। ठीक है, देव कहाँ तक जा सकते हैं? तीसरे नरक तक जा सकते हैं, इसलिए उसके नीचे जो है वैसे ही आ, वैसे ही चौथी पांचवी में दुख जो है वो बढ़ते चले जाते हैं, तो इतना जरूरत ही नहीं पड़ती और दुखों की। ठीक है, फिर इनकी आयु बताई, नारकी जीवों की आयु। सातों नरकों में नारकी जीवों की उत्कृष्ट आयु। उत्कृष्ट का मतलब सबसे, जैसे होता है हमारे केस में अगर हम देखें मनुष्य कितना जी सकता है, राइट, तो उत्कृष्ट कहेंगे तो 100 साल, 120 साल मैक्सिमम, तो उत्कृष्ट मतलब मैक्सिमम, ठीक है। और जब हम बोलते हैं जघन्य मतलब कम से कम, ठीक है, जैसे मनुष्य में अंतर्मुहूर्त, कोई जन्म मतलब गर्भ में आया और वहीं से मरण हो गया तो अंतर्मुहूर्त तक की उसकी आयु थी, ठीक है ना। तो ऐसे ही तो मैक्सिमम कितना जी सकते हैं, कितनी आयु रहती है, तो एक सागर मतलब पहली नरक में एक सागर की, फिर दूसरी में 3, 7, 10, 17, 22 और 33 सागर, ठीक है। उत्कृष्ट आयु 33 सागर, एक सागर ही अनकाउंटेबल पल्य वर्षों का, राइट, हमने देखा था। और ये कितनी की बात करें, तैतीस सागर। तथा प्रथम नरक की जघन्य आयु कितनी, दस हजार वर्ष की। जो पहले नरक में कम से कम आयु होगी, मिनिमम आयु किसी भी नरक में होगी तो कितनी होगी, दस हजार। नारकी की मिनिमम आयु दस हजार। हमारी कितनी, अंतर्मुहूर्त, राइट। तो अगर हम किसी भी ने, मनुष्य ने या तिर्यंच ने नरक आयु का बंद कर लिया तो मिनिमम दस हजार की होगी ही होगी। शेष नरकों की जघन्य आयु पूर्ववर्ती नरक की उत्कृष्ट आयु के बराबर है। तो कैसे, सेकंड नरक की कितनी हुई जघन्य आयु, एक सागर, क्योंकि एक सागर क्या है, उत्कृष्ट आयु है पहले नरक की, तो ये क्या बन जाएगी, जघन्य आयु सेकंड नरक की, ठीक है। सातों नरकों की पटलवार जघन्य और उत्कृष्ट आयु के लिए देखें परिशिष्ट। पटलवार मतलब पटलों के हिसाब से, ऊपर के पटल में जघन्य आयु, नीचे के पटलों में उत्कृष्ट आयु, ऐसे करते हुए लगाते चलेंगे, ठीक है। अब अवगाहना, अवगाहना से मतलब होता है शरीर की ऊंचाई कितनी थी उनकी, कितनी रहती है। नारकी जीवों के शरीर की ऊंचाई नीचे नीचे दूनी दूनी है, मतलब कि पहले नरक में जितनी है पहली पृथ्वी में, दूसरे में उससे डबल होगी। तो क्या कह रहे हैं, पहली पृथ्वी के नारकी की ऊंचाई सात धनुष तीन हाथ और छह अंगुल, तो दूसरे में कितनी, पंद्रह धनुष दो हाथ बारह अंगुल, तीसरी में इकतीस धनुष एक हाथ, चौथी में बासठ धनुष दो हाथ। धनुष जो होता है, एक धनुष इज इक्वल टू छह फीट, ठीक है, तो उसी हिसाब से कैलकुलेट कर सकते हैं। पांचवी पृथ्वी में 125 धनुष, छठी में 250 धनुष और सातवीं पृथ्वी में नारकियों के शरीर की अवगाहना 500 धनुष है, ठीक है ना। 500 धनुष जो कि ऋषभदेव भगवान की भी हमने देखी थी ना 500 धनुष, ऐसे ही यहाँ पर भी उत्कृष्ट जो है वो 500 धनुष है। सातों पृथ्वियों में पटलवार अवगाहना के लिए देखें परिशिष्ट, मतलब पीछे एक चार्ट बनाया है वो देख सकते हैं अगर किसी को पटलवार मतलब पटलों के हिसाब से। हमने देखा था ना कि पहली पृथ्वी के अबहुल भाग में तेरह पटल हैं, ठीक है, फिर सेकंड पृथ्वी में ग्यारह, फिर उसके बाद नौ, इस तरह से घटते घटते लास्ट के उसमें एक पटल बचता है, ठीक है। अब है लेश्या। लेश्या क्या रहती है? लेश्या होती है अम, कषाय और योग से अनुरंजित हमारी जो प्रवृत्ति रहती है, हमारे एक तरह से लेश्या को कह सकते हैं आव भाव, ठीक है। हमारे बाहर से भी लेश्या होती है, जो हमारा शरीर का कलर आदि होता है वो लेश्या होती है, जिसको कि द्रव्य लेश्या कहते हैं। और हमारे अंदर क्या चल रहा है, राइट, वो भाव लेश्या। भाव लेश्या से कह सकते हैं कि हमारे भाव कैसे हैं। हमारे भाव बहुत कलुषित हैं, काले हैं अंदर के परिणाम, जैसे बहुत तीव्र क्रोध आना, वो क्या होता है, बिल्कुल खराब परिणाम वाला, तो उसको क्या कहते हैं, कृष्ण लेश्या। किसी को किसी से बहुत जबरदस्त क्रोध आ जाए तो वो अंदर के भाव कैसे हैं, कृष्ण लेश्या वाले भाव हैं। और अगर कहें कि कितना भी कोई किसी को गाली दे दे और उसके अंदर मतलब जरा भी क्रोध ना आए और वो उसकी बेस्ट जैसा है वैसा ही बना रहे, तो उसकी लेश्या क्या कहेंगे, शुक्ल लेश्या। मतलब कि उसके अंदर के भाव कहीं से भी विचलित नहीं हुए, तो उसके क्या बोलेंगे, शुक्ल लेश्या है उसके अंदर, ठीक है, कि उसके भाव बहुत, परिणाम बहुत निर्मल हैं, शुक्ल हैं, ठीक है। तो इस तरह से छह लेश्याएं होती हैं, छह लेश्याएं, जिसमें से कि तीन अच्छी होती हैं और तीन बुरी होती हैं। हो सकता है आप लोगों में से थोड़े लोग को मालूम हो छह लेश्याएं, ठीक है। तो शुक्ल, पीत और पद्म, शुक्ल पीत पद्म है ना यही। और दूसरी साइड जो बुरी होती हैं वो कापोत, नील और कृष्ण, ठीक है। तो शुक्ल और पीत पद्म ये तो क्या है, अच्छी में मानी जाती हैं, जिसमें कि जैसे कई लोग देखे जाते हैं कि कितना भी कोई उनके साथ सता ले, कुछ भी कर ले, सबको माफ करते चलते हैं, ठीक है। कई लोग ऐसे होते हैं जो दूसरे की हेल्प करना में ही अपना आ, सब कुछ मानते हैं, जैसे सोसाइटी के लिए बस करते ही जाना, अपना सब कुछ न्यौछावर कर देना, राइट, ऐसा दूसरों के लिए जीने वाले, वो शुक्ल लेश्या। फिर जो आ, कह लीजिए कि भगवान की भक्ति पूजा में लगे रहे, दूसरे के गुणगान करने में लगे रहे, साधु आदि के मतलब ऐसा, तो हो सकता है शायद आगे अब आएगा ये विषय हमारा लेश्या का और डिटेल में। तो ऐसा सिर्फ जानकारी के लिए यहाँ पर समराइज्ड वे में बता रहे हैं कि इस तरीके से जो हमारे अंदर चलने वाले परिणाम हैं वो लेश्या होते हैं, ठीक है। हम जैसे अभी शांत परिणाम से ये क्लास में बैठे हैं, समझने की कोशिश कर रहे हैं, तो क्या होगा, ये कौन सी लेश्या है, कौन से भाव हैं, हमारे शुभ भाव चल रहे हैं, ठीक है, तो शुभ लेश्या, ठीक है। तो इसको क्या कह सकते हैं हम, पीत या पद्म लेश्या में ले सकते हैं, ठीक है।
तो लेकिन नारकी जीवों में कैसी रहती है? अशुभ लेश्या। अशुभ में कापोत, नील और कृष्ण। तो कापोत में क्या रहता है? ईर्ष्या वाले भाव, दूसरे का फायदा ना हो जाए ऐसे भाव। नील में थोड़ा और बढ़ के ऐसे भाव की तीव्रता हो गई, दूसरे के कामों में बाधा डालना, है ना, दूसरा आ, को तकलीफ देने में खुशी मानना। और कृष्ण में बिल्कुल ही अति कर देना उसकी, ठीक है, उसकी जान ही चली जाए ऐसे भाव करना, सामने वाले के भाव मतलब उतना इतना उनको दुख देना। तो ये सब जो है क्रोध मान माया लोभ चारों पर लगा लें, राइट। क्रोध भी तीव्रता के साथ, मान भी तीव्रता के साथ, लोभ भी तीव्रता के साथ, और कौन सी रह गई? क्रोध मान माया, माया भी तीव्रता के साथ। तो जो तीव्रता है वो कृष्ण लेश्या में सबसे ज्यादा होगी, उसके से कम थोड़ी नील में और फिर कापोत में, ठीक है। तो फिर क्या कह रहे हैं कि पहली और दूसरी पृथ्वी में कापोत लेश्या, तो इतने बुरे परिणाम उनके नहीं रहते जैसे कृष्ण लेश्या वालों के रहते हैं। कृष्ण लेश्या में तो वो एक दूसरे को खड़ा हुआ ही नहीं देख सकते। तो कापोत में क्या है कि बुरा लग रहा है, बस अच्छा नहीं लग रहा है, वो सामने वाला पे गुस्सा आ रहा है और कहीं से भी मतलब अच्छी फीलिंग नहीं आ रही है। लेश्या जो अशुभ लेश्या है उसमें अच्छी फीलिंग तो कहीं से आएगी ही नहीं, ठीक है ना। तो वो बुरी फीलिंग कंटिन्यूअस बने रहना, ऐसी लेश्या वहां पर रहती है, ऐसे भाव वहां पर रहते हैं, ठीक है। तो ये अलग बात है कि पहली पृथ्वी दूसरी पृथ्वी से लेके और सातवीं पृथ्वी तक में बुरे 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 और सबसे बुरे भाव सातवीं पृथ्वी में होते हैं। तो क्या कह रहे हैं यहाँ पर? पहली और दूसरी पृथ्वी में कापोत लेश्या, तीसरी में कापोत और नील लेश्या, चौथी पृथ्वी में नील लेश्या, पांचवी पृथ्वी में नील और कृष्ण, दोनों तरह की लेश्याएं होती हैं पांचवी में, छठी में कृष्ण लेश्या और सातवीं पृथ्वी में परम कृष्ण लेश्या होती है। ये लेश्याएं उत्तरोत्तर अशुभ अशुभ हैं। उत्तरोत्तर मतलब जैसे जैसे नीचे की पृथ्वियों में जा रहे हैं तो अशुभ अशुभ हुए चली जा रही हैं, और ज्यादा और ज्यादा तकलीफ देने वाला अंदर में भाव होता जा रहा है। तात्पर्य यह है कि पहली पृथ्वी की कापोत लेश्या की अपेक्षा दूसरी पृथ्वी की कापोत लेश्या अशुभतर है। इसी प्रकार नीचे नीचे के नरकों की लेश्याएं अशुभ अशुभतर हैं। यद्यपि ये लेश्याएं अंतर्मुहूर्त में बदलती रहती हैं, परंतु जहां जिस लेश्या के जितने अंश संभव हैं उन्हीं के भीतर परिवर्तन होता है। नारकी लेश्या से लेश्यांतर को प्राप्त नहीं होते। मतलब क्या कि लेश्या से लेश्यांतर नहीं होते, मतलब कापोत से नील में नहीं जाएंगे। भाव जो होंगे उनके भावों में तीव्रता, उस जैसे एक बोलते हैं ना कि एक तुम्हारा रेंज है, राइट, उस रेंज से बाहर नहीं जाएँगे, ठीक है, उस डिग्री से बाहर नहीं जाएँगे। लेकिन लेश्याएँ क्या हैं, अंतर्मुहूर्त में बदलते रहते हैं। कभी कापोत की ही जो उनकी रेंज है, रेंज में मैक्सिमम कर लेते हैं, कभी कम करते हैं, उन्हीं के अंश बदलते रहते हैं। अंश मतलब डिग्रीज, ठीक है, तो अंश बदलते रहते हैं लेकिन रेंज सेम रहती है। तो लेश्या से लेश्यांतर को प्राप्त नहीं होते। तो पहली पृथ्वी में किसी को कृष्ण लेश्या हो जाए ऐसा नहीं, वहाँ पर सबकी लेश्या क्या होगी, कापोत ही होगी, ठीक है। जहाँ दो लेश्याएँ बताई गई हैं वहाँ ऊपर के भाग में प्रथम और नीचे के भाग में दूसरी लेश्या जाननी चाहिए। मतलब कि ऊपर ऊपर के जो पटल रहते हैं उनमें आ, कम वाली लेश्या और नीचे के पटलों में बड़ी वाली गहरी लेश्या। शरीर के रंग की अपेक्षा सभी नारकी कृष्ण लेश्या वाले होते हैं। मतलब कि द्रव्य की अपेक्षा शरीर कैसा है सब नारकियों का, काला, सब ब्लैक है, ठीक है। अब ये और देखेंगे, हाँ नंदा जी आपका क्वेश्चन लेते हैं अभी। गति आगति, गति आगति मतलब कहाँ से नारकी में उत्पन्न हो सकते हैं और नारकी कहाँ जाकर उत्पन्न हो सकते हैं। तो ये हम इसमें हम उनके सम्यक्त्वादि का भी वर्णन यहाँ पर देखेंगे और फिर हम क्यों उत्पन्न होते हैं ये भी देखेंगे। इसके बाद हमारा नरक का वर्णन खत्म हो जाएगा, ठीक है। और फिर हमारा मध्य लोक का वर्णन शुरू होगा। जम्बू द्वीप, नंदीश्वर द्वीप, पंचमेरु, ये सारा कुछ हम सीखेंगे, ठीक है। तो यहीं तक रखते हैं क्लास को। आ, नंदा जी आपका क्या प्रश्न है?
हाँ मेरा ये प्रश्न था कि जैसे हम नीचे जाते जाते हैं ये नरकों में छठे सातवें में और यहाँ पर इतनी हमेशा तीव्र लेश्या रहती है तो फिर यहाँ पर एक बार कोई चला गया तो वहाँ से फिर उसका उत्थान हो सकता है क्या?
हम्म, हम्म, जी
फिर वो पहले या मध्य लोक में आ सकता है या कभी नहीं आ सकता?
हाँ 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 आते हैं वो। वैसे तो अपना चैप्टर नेक्स्ट चैप्टर में होएगा कवर, ठीक है ना, यही सेम ही है। आगति मतलब यहाँ से निकल के वो कहाँ जा सकते हैं, ठीक है ना। तो जस्ट आपने क्वेश्चन किया तो अभी एक, एक अब राइट अवे आंसर करते हैं कि नारकी जो होते हैं, यस, वो वहाँ पर बहुत लेशा करते हैं, बहुत बुरे परिणाम करते हैं। तो जो सातवें नरक से निकलकर क्या बनते हैं, क्रूर सिंह आदि सर्प आदि बनते हैं, जो बाहर निकल के भी वो अपने परिणामों से बाहर नहीं आ पाते जल्दी से, ठीक है। तो वहाँ पर भी उनका मन दूसरे को हर्ट करने का ही होता है, ठीक है। क्रूर सैनी पंचेंद्रिय बनते हैं सातवें नरक। लेकिन बाकी नरकों से भी ऐसा ही होता है क्या? ऐसा नहीं। वहाँ से निकलने वाले तीर्थंकर भी बन सकते हैं, वहाँ से निकलने वाले मुनि भी बन सकते हैं, अच्छे श्रावक भी बन सकते हैं। तो पॉसिबिलिटी है, ठीक है ना।
तो इसकी और डिटेल हम नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। ठीक हुआ नंदा जी?
ठीक है, हाँ हाँ, ये इसमें है गति आगति में।
हाँ बिल्कुल।
हाँ, अच्छा रिप्लाई। Thank you.
श्योर। भूमिका आप कुछ कह रहे हैं?
कि चतुर्थ गति भी, हेलो जय जय।
हाँ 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 जय
हाँ, ऐसा कुछ होता है क्या कि चतुर्थ गति, चतुर्थ गति तक ही मनुष्य गति में जन्म ले सकते हैं, चतुर्थ गति से नीचे जो पांचवी पंचमी भूमि होती है वहां से नहीं जा सकते मनुष्य गति।
अम, समझा नहीं एक्चुअली आपका क्वेश्चन। चतुर्थ गति कह रहे हैं पृथ्वी, पृथ्वी।
पहली भूमि, नहीं नहीं, पहली भूमि, पहली पृथ्वी से चतुर्थ पृथ्वी तक, चौथी पृथ्वी तक ही मनुष्य गति में जन्म लिया जा सकता है, ऐसा।
हाँ। आ, वो भी विषय एक्चुअली नेक्स्ट क्लास का ही है, क्योंकि ऐसा नहीं है इवन छठी पृथ्वी वाला भी मनुष्य बन सकता है।
ठीक है, thank you.
Sure, All right.
Confusion.
हाँ गुणमाला जी, आपने हाथ रेज किया?
हाँ अ, हाँ, चल दी शिप्रा ही है। मुझे ये पूछना था कि ऐसा मुझे अ, मैंने कहीं पढ़ा था या सुना था कि सातवें नरक में, आखिरी जो नरक है उसमें स्त्रियां नहीं जाती हैं, मतलब जो भी कर्म होते हैं उस वो वो ऐसा क्यों है और मतलब ऐसा उसका कहीं
ओके। हम्म, हम्म, जी, करेक्ट। हाँ हाँ, ये नेक्स्ट क्लास का विषय है एक्चुअली, गति आगति का ना, कि कहाँ से आते हैं और कहाँ जा सकते हैं। ठीक है, तो आई थिंक जस्ट होल्ड करके रखिए।
ओके, या श्योर।
बाकी यस, छठी में स्त्री जो है सिक्स तक जा सकती है, सातवीं में नहीं जाती। ठीक है, उसका कारण क्या है वो हम अगली क्लास में, थोड़ी सी क्यूरोसिटी बनी रहे तो अच्छा है ना। <laughs>
हाँ जरूर। <laughs> Thank you.
ऑलराइट, चलिए JinVaani स्तुति। जावाणी के ज्ञान से सूझे लोकालोक, सोवाणी मस्तक धरो सदा देत हो दोख। हे JinVaani भारती तो ही जपो दिन रैन, जो तेरा शरणा गहे सो पावे सुख चैन। नौ बार नमो कर्मन। चलिए सभी को जय जिनेंद्र। हम लोग मंडे मिलेंगे और हरिवंश पुराण का स्वाध्याय होगा।
जय जिनेन्द्र, जय जिनेन्द्र सभी को।
जय जिनेंद्र सभी को। जय जिनेंद्र चारू जी, जय जिनेंद्र।
जय जिनेंद्र।
जय जिनेंद्र।